नमस्कार दोस्तों मैं राजीव आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल जी के महतों मैं दोस्तों राजस्थान जी के जो है पचास प्रश्णों के साथ एक बाथ उसे उपस्तित हूँ अगर आपने कल की वीडियो नहीं देखिये तो उसे भी जा अगर आप तैयारी करना है तो किसी भी एक्जाम के लिए यह इंपॉर्टेंट प्रश्ण है तो देर ना करते हुए सिधा प्रश्णों को देखेंगे और पसंद आया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा तो चलिए देखते हैं आज की इंपॉर्टेंट प्रश तो राइट अंसर है फ्लोराइट अगला प्रश्ण देखते हैं अगला प्रश्ण हमारा कह रहा है कि मुंसी देवी प्रशाद ने किसको राजस्थान का अब्दूल्त वजल की जो है संग्या दी है तो राइट अंसर मुनोत नैंसी को अगला प्रश्ण देखते हैं अगला पत्जड़ वाले बन पाये जाते हैं राइट अंसर आप्शन ए उद्यपूट चित्वर्गर्ण सिरोड़ी और बूंदी है ये टैपिंग में स्टेक खत्रोड़ी ये बूंदी है अगला प्रश्ण है किस चित्र सैली में पसु पक्षियों की बहुता रहती है तो राइट अंसर है आप्शन दी बूंदी सैली में अगला प्रश्ण देखते हैं अगला प्रश्ण है नर्मदा नहार प्रयोजना से लभ्यानुवित जिले है इसका राइट अंसर है जालोर और बालमेर आप्शन दी इस राइट अंसर अगला प्रश्ण है राजस्थान की रुंडित सरीता किस नदी को कहा जाता है राइट आंसर बाल गंगा को अगला प्रशन लोख नाट रूप रमवत जो है किस छेतर से संबंधित है राइट आंसर बिकानेर से अप्सन C अगला प्रशन राजस्थान के किस भाग में सुस्क खेती प्रचलित है राइट अंसर आपशन डी प्रश्मी भाग में अगला प्रशन निमलिखित में से कौन सा यूग्म यानि कि वाद्यंत जो है सुमलित नहीं है तो इसमें जो नड़ जो है ये घनवाद नहीं है अगला प्रश्न है अगला प्रश्न है निमलिखित संतु में से किसने अपने लेखन में मिवाती बूलियों का जोहर प्रियोग नहीं किया है नहीं किया है पूछा है तो राइट अंसर अप्शन सी सुन्दर सुन्दर दास अगला प्रश्न है जो है ये बताना है कि कौन क्या हुआ था तो निमलिखित में से कौन माराथा आग्रमर के खिलाब हुरुडा सम्मिलन में जो है समलित हुए थे हुरुडा का जो सम्मिलन हुआ था उसमें समलित हुए थे तो इसका right answer option C है A, B और D महराजा जस्वान सिंग समलित नहीं हुए थे अगला प्रश्ण है निमलिखित में से कौन सा यूग्म RT, DC के होटल का नाम जो है समलित नहीं है तो ढोला मारू जोदकूर समलित नहीं है option D right answer है अगला प्रश्ण है वादियंत्र जो कच्ची घोडी निरित में बजाया जाता है तो ज्ञाच जो है बजाया जाता है अगला प्रश्ण है लोक नाट चार बैत किस सहर से सम्बंदित है इसका right answer option C टोंक से सम्बंदित है अगला प्रश्ण निमलिखित में से कौन सा यूगल जो है निरित है यूगल निरित है तो right answer संकरिया यह बार बार दव जा रहा है अगला प्रश्ण निमलिखित में से कौन सा सा सक चितर कला सहली से जो है सम्बंदित नहीं है तो right answer विजय सींग देवगर अगला प्रश्ण है अगला प्रश्ण है कि यदि हम लूनी नदी के किनारे इसके उद्गम से अंत्त की यातरा करते हैं तो हम इसकी सहायक नदियों को किस क्रम में पाएंगे तो सबसे पहले वुह्या को पाएंगे फिर बांडी को पाएंगे फिर सुकडी को फिर जवाई को तो राइट अंसर ऑप्सन बी अगला प्रश्ण राजस्थान में किस पीड को जंगल की आग कहते हैं तो पलास को जो है जंगल की आग कहा जाता है अगला प्रश्ण है दजिया और चीमाता राजस्थान की किस जंग्जाती से संबंधित है तो ऑप्सन डी भील अगला प्रश्ण है निमलिखित में से कोन सा अस्थला कृत अवस्थित सही सुम्रित नहीं है तो रामगण, पहाड़ी, राजसंबंध अगला प्रश्ण निमलिखित में से कौन सा पश्ण डी भील जो है सुम्रित नहीं है तो इसका राइट एंसर है खेरी, बकरी अगला प्रश्ण है ये जो है सुम्रित करना है एक को जो है दूसे तो एक तरफ संत दिया हुआ है एक तरफ जो है संप्रदा दिया हुआ है तो रामानुजा चार जो है ये विशिष्टा द्वेत से समंधित है आप्शन सी नीचे चलते हैं देखते हैं तो पहले का तीन यानि की सी जो है दिया हुआ है ये रहा C answer इसका सही है अगला प्रश्ण है B जो है इसका सही है इसका B जो है सही है अगला प्रश्ण है ये भी सुमृत है पलसु मेला और इसको जो है अस्थान से मिलाना है तो मली नाथ जो है ये बाड मेर से सम्बंदित है और चंदर भागा मिला जो है ये जहालरा पाटन से सम्बंदित है तो इसी साथ से इसका जो है option C होगा अगला प्रश्न देखते हैं राजस्थान में परेटन विभाग की अस्थापना हुई थी तो राजस्थान में परेटन विभाग की अस्थापना जो है 1956 में की गई थी अगला प्रश्न है किसकी सिफारिसों के अधार पर जो है आबू दिलवाडा तहसील को जो है राजस्थान में मिलाया गया था तो फजल अली के सिफारिसों के अधार पे अगला प्रशन है ग्रियशन ने जो है किस बूली को जो है भीलो की संग्याद दी है तो वांगडी अप्संटी अगला प्रशन है परधान मंतरी कुसुम योजना के थात भारत में पहला सोर उर्जा सहित्र जो है अस्थापित किया तो इसका राइट अंसर है भोला जी जैपूर में है ये टैपिंग मिस्टिक है ये अलो जी हो गया है इस आलो नहीं एस भालो जी है भालो जी ठीक है इससे सही कर लिजेएगा यह भाल लोजी है जैपूर अगला प्रशना है राजस्थान में नियूंतम जनसंख्या वाले निमली के तीन जिलो का सही बढ़ता क्रम जनसंख्या 2000 के अमसार है नियूंतम तो नियूंतम जो है जैसल मेर में है परताबगर और सिरोही में आप्शन भी इस में स्वरवधिक धूल भरी आधिया जो है किस जिले में आती है तो राइट अंसर अप्शन सी गंगा नगर अगला प्रशन है राजस्थान में निमलीखित में से कौन सा एक बाल का इस्तूप जो है का प्रकार नहीं है तो धली नहीं है बाकी बर्खान सी पेराबोलिक यह स परकुल पूरुस प्रचलित जोतों की संख्या है तो और 68.66 लाग अगला प्रशन है राजस्थान सरकार ने उद्ध्योग विभाग का नया नाम जो है बतल के कर दिया है तो उद्ध्योग यह वाडिज विभाग आप्शन डी अगला प्रशन है प्रधार मंत्री कृष्य स जो है सुच्म सिचाई के वित्य पोर्शन के प्रेटन के अंद्र जो है राजे में जो है है तो 40 अनपाते स्वरी 60 अनपाते 40 अप्शन भी अगला प्रशन है 2011 की तुलना में 2011 की जड़गर्ना के अंसार राजेस्थान में नगरी छेतर में लिंगान पात प्रती 1000 पूरुस पे कितनी महलाओं से बढ़ा है तो इसका राइट अंसर 24 अप्शन डी अगला प्रशन है 1822 में गठित मेरवाल बटालियन का मुख्याले था तो राइट अंसर ब्यावर अगला प्रशन है कमला और इलाची किस चित्र सेली की अगणे महला चित्रकार थी तो राइट अंसर नात द्वारा अगला प्रशन मिरजाई दुतई और डगला किसके प्रकार है तो अंग रखे के प्रकार है अगला प्रशन है निम्ने में से मुखमंत्री को डिंग गोली मार के बाद इस्थीपा देना पड़ा और उन्हें कब इस्थीपा दिया तो सीव चरण माथूर 23 फरवरी 1985 को अगला प्रशन है राजस्थान में किस वर्ष जिला ग्रामीड विकास अभिकरण का विले जिला परशद में कर दिया गया तो 2003 में अगला प्रशन है अगला प्रशन है राजस्थान सीविल सिवा अपील अभिकरण जो है कहां इस्थित है तो राइट अंसर अप्संडी जैपूर में अगला प्रशन राजस्थान राजे महिला आयोग के संबंद में कौन सा कथन सत्य है कौन सा कथन जो है सत्य है तो इसमें आप्संड सी दो तीन और चार सही है दो तीन और चार सही है यह आयोग जो है 15 मई 1929 को गठित हुआ और ये जो है गेर सेम्वधानिक को परमर्ष कारी जो है निकाये है इसका कारी महिले उत्विडन से समध्य सिकायते सुनना तथा उसकी जांच करना है अगला प्रस्न नहें राजस्थान में लोका युक वार्शिक प्रतिवेदन को जो है प्रस्थूत करता है किसको प्रस्तुत करता है तो राइट अंसर राज जिपाल को अगला प्रशन है वर्ष 2020 तक राजस्थान में पंचायती संस्थाव के लिए कितनी बार चुनाव आयूजित किये गए तो राइट अंसर 11 बार ऑप्शन D अगला प्रशन है बंब रसिया कौन से छेतर का लोक नित है बंब रसिया कौन से छेतर का लोक नित है तो अलवर और भरत पूर ऑप्शन D अगला प्रश्ण है राव जैट सी रोच्छंदर के रचेटा है तो बीठू सूजा, option A is right answer अगला प्रश्ण है निमलिखित में से कौन सा क्रिशी जलवायू, खंडज, राजस्थान में जोहस बड़ा है तो D1C अगला प्रश्ण है, Tokyo Paralampics 2021 में आउनी लखेरा ने किस असपर्दा में सूण पदत जीता तो सूटिंग में, अगला प्रश्ण है निमलिखित में से कौन सा बन निजीव अभ्यारण जीला सुमलित नहीं है नहीं यहाँ पर पूछ रहा है, सुमलित नहीं है तो Option B, बंद बेरैठा, अलवर अगला प्रश्ण है, सूची A को सूची 2 से मिलान करना है सूची 1 को सूची 2 से मिलान करना है तो तलाब ये साही जो है धोलपूर में है और गैप सागर ये दुमरपूर में है तो एक का तीन एक का तीन ऑप्शन बी इसका सही है अगला प्रशन देखते हैं हमारे जो है पचास जो है कंप्लीट हो गए और एक वीडियो में जो है पचासी प्रशनों को रखेंगे तो पसंद आया हो तो चैनल को जुरूर लाइक सर्सक्राइब कीजिएगा मिलते हैं गले वीडियो में ख्याल रखिया धन्दावाद